हेलो दोस्त मैं प्रीति आपकी दोस्त और आप देख रहे हैं प्रीति वायस दोस्तों मैं आपको एक कहानी सुना रहे हैं जा रहे हूँ वह कहानी है लाल की सेर की दोस्तों ये कहाने आप तो अंग तक देखिएगा अगर आपको ये कहाने अश्ची लगे तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा तो चलिए दोस्तों कहाने शुरू करते हैं गर्मी के दिन में जंगल के एक सीर को बहुत जोड़ों से भूख लगी इसलिए वो इधर उधर खाने की तालाश करने लगा कुछ देर खुजने के बाद उससे एक खरगोश मिला लेकिन उसे खाने के बदले में उसे उसने छोड़ दिया क्योंकि उसे वे बहुत ही छोटा लगा फिर कुछ देर ढूनने के बाद उसे रास्ते में एक हीरन मिला उसने उसका फेचा किया लेकिन वो बहुत से खाने की तालास कर रहा था ऐसे में बहुत ठक गया था जिसके करन वो हीरन को पकर नहीं पाया अब जब उसे कुछ भी खाने को नहीं मिला तब वो वापस उस खरगोश को खाने की विशे में सोचा वही जब वो वापस उसे अस्थान में आया था उसे वहाँ पर कोई भी खरगोश नहीं मिला क्योंकि वो वहाँ से जा चुका था अब सीर काफी दुखी हुआ और बहुत दिनों तक उसे भूखा ही रहना पड़ा कहाने की सीख दोस्तों में ये कहाने से यह सीख मिलती है कि अत्य धीक लोव करना कभी भी लावदायक नहीं होता है अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो एक लाइक और चेनल को सब्सक्राइब करलेजीगा